मैं मांगीलाल जनवा बम्बोरी तहसील छोटी सालदी जिला प्रतापगढ़ से हूँ और करीबन चार साल से मैं जैविक खेती कर रहा हूँ। चार साल से किसी प्रकार का कोई पेस्टिसाइड, यूरिया वगैरह मतलब इस्तेमाल नहीं करता हूँ। और मैंने यहाँ टमाटर लगा रखे हैं, बैंगन लगा रखे हैं। ये टमाटर का प्रोडक्शन है, आपके सामने है। वो बैंगन देख लीजिए आप, बिल्कुल ऑर्गेनिक है। उसके अलावा ये इधर मिर्च लगा रखी है और पपीते भी लगा रखे हैं। मतलब हर फसल ऑर्गेनिक कर रहा हूँ मैं, जिसमें किसी प्रकार का कोई पेस्टिसाइड नहीं है। और ये विचार मेरे दिमाग में मतलब काफ़ी समय से चल रहा था, लेकिन क्या है जैसे ही शुरुआत करने लगे तो लोगों ने कहा अरे यार जैविक में क्या है, न क्या करेगा, न क्या कमा लेगा, नुकसान उठाना पड़ेगा। फिर भी मतलब मैंने मतलब मेरे को मतलब बीपी भी हो गया था, मेरे को शुगर भी थी, तो ये पेड़ पौधे की पत्तियाँ वगैरह जो भी थी मतलब वो मैं खा करके आज शुगर मुक्त मुक्त भी हूँ और बीपी मुक्त भी हूँ, सिर्फ इन पेड़ पेड़ पौधों की पत्तियों की वजह से जो मेरे खेत में पैदा हो रही है। उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने फिर विचार किया कि अपन मतलब अगर इन पेड़ पौधों से अगर हर बीमारी को ठीक कर सकते हैं तो ऑर्गेनिक खा करके मतलब स्वस्थ क्यों नहीं रह सकते। और पहली बात यह है कि अपन गेहूँ पैदा करते हैं तो जिस समय गेहूँ की बुआई करते हैं अपन, उस वक्त डीएपी डालते हैं, डीएपी के बाद में यूरिया देते हैं, यूरिया के बाद में अपन मतलब फिर है जो मतलब खपतवार नाशक देते हैं। उसके बाद में उसकी थ्रेसिंग करके जब गेहूँ निकालते हैं और घर में ले जाके भरते हैं तो उसमें फिर से सेल्फोज रखते हैं। तो यानी गेहूँ पैदा कर रहे हैं और ला करके घर में डाल रहे हैं, तब तक अपन उसमें जहर का ही इस्तेमाल कर रहे हैं और वही जहर अपन खा रहे हैं। तो क्यों नहीं अपन मतलब जैविक तरीके से करें और उत्पादन उससे भी अच्छा लें।
मांगीलाल जी, ये प्रेरणा आपको कहाँ से मिली? आप बता रहे हो मैं पिछले तीन चार, ये मेरा चौथा वर्ष है, चौथे वर्ष से मैं ये जैविक कर रहा हूँ, तो ये प्रेरणा कहाँ से मिली आपको ये?
सर, प्रेरणा मैंने किसी व्यक्ति विशेष से प्रेरणा नहीं ली है। मतलब सबसे पहले तो मेरे जो बीमारियाँ थी उनको मैंने कंट्रोल किया। दूसरा, हमारे जो कृषि अधिकारी हैं दुर्गालाल जी हैं, योगी जी हैं, पी के अग्रवाल साहब हैं, मतलब जो भी कृषि अधिकारी आए उनसे बराबर मैं संपर्क में रहा और उन्होंने वक्त वक्त पर मेरे को जानकारी दी और इसके लिए प्रेरित किया मेरे को कि यार थोड़ी बहुत जैविक करो, कम से कम अपने घर के लिए तो जैविक करो।
जी,
लेकिन फिर मैंने विचार किया कि अपने घर के लिए जैविक करें, उसके वनस्पत अपन सारी ऑर्गेनिक ही कर लेते हैं, सारी जैविक ही कर लेते हैं।
तो अभी अभी आप कितनी खेती कर रहे हो जैविक, कितना बीघा में कर रहे हो?
ताकि ये करीबन ये बारह पंद्रह बीघा में है, सब ऑर्गेनिक है।
हाँ,
मैं
इसमें क्या क्या है पंद्रह बीघा में?
पंद्रह बीघा में मेरे मिर्च है, टमाटर है, बैंगन है, गेहूँ है, जौ है, गन्ने हैं, पपीते लगा रखे हैं, नींबू लगा रखे हैं, लहसुन है, क्या उसके अलावा मटर है,
जी।
और कसूरी मेथी है, चने हैं मतलब सभी फ़सल मैंने ऑर्गेनिक कर रखी है।
चने। ये ऑर्गेनिक से आप जैसे ऑर्गेनिक और रसायन में आप क्या फ़र्क महसूस कर रहे हो उसकी पैदावार में, उसकी उपज में, उसकी लागत में और उसकी मार्केट वैल्यू में?
मतलब एक तो मतलब जैसे अपने को मार्केट में भाव अच्छा मिल जाता है ऑर्गेनिक के हिसाब से।
जैसे गेहूँ का क्या मिल जाता है?
गेहूँ का करीबन चार हज़ार के लमसम मिल जाता है, चालीस रुपये किलो।
मतलब चालीस रुपये किलो। टमाटर का
टमाटर मेरा अभी मतलब चित्तौड़ अपने खेत खलियान वाले खरीद रहे हैं, तीस रुपये, पैंतीस रुपये किलो खरीद रहे हैं।
पैंतीस रुपये किलो खेत खलियान वाले।
जी जी।
मिर्ची
मिर्ची जा रही है मेरी पैंतीस।
पैंतीस रुपये किलो।
जी।
मटर
मटर जा रहे हैं सैंतीस रुपये किलो जा रहे हैं।
सैंतीस रुपये किलो जा रहे हैं।
जी सर।
पपीता
पपीता जा रहा है मेरा पैंतालीस।
पैंतालीस रुपये किलो।
जी सर।
तो ये ये आपकी पहचान, ये देसी आपका मतलब यूँ कि जैविक ये प्रोडक्ट है, जैविक उत्पाद है।
जे सब जैविक प्रोडक्ट है, खेत कल्याण वालों के पास में अपनी खुद की लैब है और वो लैब में मेरे हर प्रोडक्ट को मतलब चेक करते हैं।
हाँ। चेक करते हैं।
और उसमें मतलब अगर किसी भी प्रकार का रसायन आया तो आता है तो वो रिजेक्ट कर देते हैं। क्या? और हमारे जो बात हुई वो बात भी उनसे परितोष जी से यही हुई है कि अगर ऑर्गेनिक आया तो मैं आपका माल वापस रिटर्न कर दूंगा। क्या?
ठीक ठीक बात।
तो क्या हम भी पूरी ईमानदारी से उनको माल देते हैं और ईमानदारी से ही काम मतलब काम करेंगे।
आपने वो जैविक लाइसेंस के लिए कुछ अप्लाई किया है?
अप्लाई नहीं किया सर, अप्लाई अब करना है मेरे को।
हाँ। अच्छा, वो जैविक प्रमाणीकरण वाला जो लाइसेंस।
हाँ, जैविक प्रमाणीकरण के लिए अभी मतलब हमारे गंगेश्वर महादेव पर मीटिंग थी कृषि विभाग की तरफ से, वो जैविक प्रमाणीकरण संस्था वाले भी आए थे यहाँ पर, उनसे बात भी हुई है।
जी। जी।
तो ये प्रक्रिया क्या है कि हम दस पंद्रह दिन में शुरू कर देंगे।
ये आपके पास में जो राजपुरा गांव है, वहाँ के एक कट्स के कार्यकर्ता हैं जो जैविक प्रचार प्रसारक हैं, वो बंसीलाल जी धाकड़, उनसे कभी आपकी मुलाकात हुई या उनके कुछ अनुभवों का आदान प्रदान कुछ हुआ है आपके साथ?
जी सर। जी सर। जी, उनके अनुभवों का आदान प्रदान भी हुआ। पहले मैं मतलब क्या है कि सिर्फ गौमूत्र और देसी खाद ही इस्तेमाल करता था। उनसे मिलने के बाद में मैं वेस्ट डिकम्पोज और जीवामृत वगैरह के प्रति उन्होंने मेरे को बताया क्या, तो फिर उसके बाद में मैं वो उनको इस्तेमाल करने लगा हूँ।
उससे कुछ फ़ायदा हो रहा है?
हाँ, उससे भी फ़ायदा हो रहा है। और दूसरी बात यह है कि कुछ उनकी सलाह से करता हूँ और कुछ अपने दिमाग में उपजाता हूँ कि अपन किस तरीके से क्या नया करें, क्या और नया करने से अपने को क्या फ़ायदा मिलेगा फसल में और अपने उत्पादन में क्या प्रभाव पड़ेगा। इस तरह से
मांगीलाल जी, ये आप जो बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आप क्या कहना चाहेंगे जैविक खेती के बारे में? किसानों को इस पर लौट के आना चाहिए या किसानों को कि जैविक खेती करनी चाहिए?
सर, मैं किसानों से यही कहूँगा कि आज नहीं कल और दो साल बाद में, पाँच साल बाद में हर काश्तकार को जैविक की तरफ आना ही पड़ेगा। अगर काश्तकार जैविक की तरफ नहीं आया तो जितने वो मतलब यूरिया, डीएपी, ये पेस्टिसाइड वगैरह इस्तेमाल करके कमाई करेगा, वो सारी कमाई अस्पताल वाले खा जाएंगे।
मैं तो यही कहूँगा कि मतलब कम से कम अगर कोई ज़्यादा नहीं करे, कोई बात नहीं, लेकिन अपने परिवार के लिए और अपने जो मिलने वाले हैं, अपने मेहमान वगैरह कोई भी आते हैं, उनको अब अगर अपन ऑर्गेनिक खिलाते हैं और खाते हैं तो कम से कम अपने मिलने वाले और अपन स्वस्थ रहें।
आप ये मानते हैं ये जैविक खेती जो फ़ायदे का सौदा है?
जी, जैविक खेती फ़ायदे का सौदा है और रसायन मुक्त खाने से मतलब क्या होगा कि शरीर में किसी प्रकार का कोई विकार आएगा ही नहीं।
विकार।
और सबसे अच्छी बात तो यह कि अगर जैविक खाएँगे तो जो पुरानी परंपरा थी, पुराने संस्कार जो थे, वो फिर से लौट के आएँगे।
धन्यवाद मंगीलाल जी आपको।
जी सर।